हेलो हाई गाइस हाव आई यू मैं निरस्तिवारी जीएस भाई निरसर में आप लोगों का स्वागत करता हूँ कि अग्ला लेक्षर अप्लोड करेंगे देश की संसथ की राजदानी और उसकी मुद्रा कर्या रिस्ट bias के द्रिश्टी से से पूंशा जाता है कर रिजनिम यहां तो 시के द्रिश्ट mailing मादे अधिक्याद में प्लॉट कर रहा है ठैक देश भारत है तो भारत देश की संसत को संसत कहते हैं और भारत की जो राजधानी नहीं दिल्ली है और यहां की मुद्रा रूपिया है ऐसे ही अगर अगले टन पर बात करते हैं तो रूस रूस की संसत का नाम डियूमा है जी रूस की संसत का नाम डियूमा है रूस की राजध सब्बढम करते हैं जो राजछडानी है मायडरोड टाप aule так करते हैं जिसका भारत गुलाम था तो बड़े थे संसत को कहते हैं पार्लियमेंट सब कई जगे आया है तो ब्रेटेन का संसत पार्लियमेंट कहलाता है ब्रेटेन की राजधानी तो सबको पता होगी लंदन होती है मुशा भी कई बार गया है रिजनिंग में कई बार मिलान करने को दिया है और उसके बाद बात करते हैं तो ब्र संसत का ना बुर्स टेग जर्मनी की संसत है और जर्मनी की राजधानी कई बार पूंशी गई है बर्लिन जी राजधानी मिलान करने को कई बार दिया गया है जैसे मास्कों को दिया गया है रूज की राजधानी ये मास्कों तो जर्मनी की राजधानी क्या होगी तो बर्लिन ह जाएगी और फिर जर्मनी की जो मुद्रा है डियूस मार्क है जी थोड़ा बड़ा नाम है बेट स्टेग और डियूस मार्क बेट स्टेग उसका है संसत का नाम और डियूस मार्क है जर्मनी की मुद्रा जी अगले टन पर बात करते हैं तो मंगोलिया की मंगोलिया की संसत को क पुछा गया है मिलान करने में कई बार आया है और फिर मंगोलिया की राजधानी जो है उलान बटोर याद रखेगा मंगोलिया की राजधानी उलान बटोर और मंगोलिया की जो मुद्रा है उसे तुगरिक कहते हैं जी मंगोलिया की मुद्रा तुगरिक कहलाती है फिर अगले करने को जादा तर वार रिजनिंग में आया है क् Approach जी उसके बाद AH में भी कई बार पूछा गया है डारेक्ट पूछा जाता है इरान की राजधानी क्या है है बगदाद की का आ है हां तो दाइरेक्ट पूछ ने जाते हैं तो इरान- इरान की संसाथ को मजलिस कहते हैं अगर संसत से question पूछा जाता है तो ज़्यादा तर यही मान के चलिए कि उरिजनिंग के बेश से होगा जी तो एरान की संसत को मजलिस कहते हैं इरान की राजधानी तेहरान है कई बार पूछा गया है बहुत बार पूछा गया इरान की राजधानी तेहरान और इरान का पैसा कई बार पूछा गया है मुद्रा रियाल होता है इरान की मुद्रा रियाल है फिर अगले टर्म पर बात करते हैं ताइवान ताइवान की संसत को कहते हैं यू आन ज है और जो ताइवान का मुद्रा है वो डालर है जी ताइवान ये डालर दॉन्हां के बाद आए सब में पकुँछा गया है श्राय की संसत को नेसेnd कहते हैं और इसराय यहांगे PM भी यहीं आये थे जी Israeli PM भारत कीयत्रा पे थे और इस्राइट की जो मुद्रा है नू सेकले इश्राईली मुद्रा को कहते हैं फिर अगलेटर करते हैं जापान की जापान के प्रधानमंतरी सिंजो अब जी जापान की संसत को कई बार पूछा गया है डायट कहते हैं जी डायट और जो जापान की राजधानी टोकियो यह कई बार पूछी गई है रूस की राजधानी मौसको जापान की राजधानी टोकियो यह फाम में कई बार पूछा याद रखिएगा जापान की राजधानी टोकियो और जापान की मुद्रा येन ये भी कई बार पूछा गया है जी जैसे दे देता है कि ब्रेटेन का पाउन तो जापान का क्यों होगा तो ब्रेटेन का पाउन तो जापान का ये उन हो जाएगा फिर अगलेटरम पर बात करते हैं मालदियू की जी तो मालदियू की राजधानी माले है सबको पता थी लेकिन माल्दियू की संसत का नाम सबको नहीं पता था मजलिस है जी संसत का नाम मजलिस है और माल्दियू माल्दियू की जो मुद्रा है रूफिया है जी रूफिया माल्दियू की मुद्रा रूफिया स्वेडेन की संसत को कहते हैं रिक्स डॉग और स्वेडेन की राजधानी तो सबको पता होगी कई बार पूछा गया यह बहुत अच्छा सहर है और उसके बाद स्वेडेन की मुद्रा को क्या कहते है रोना कहलाती है अगलेटन पर बात करते हैं, नार्वे की संसत को कहते हैं, इस्टो टिंग, इस्टो टिंग, जी, नार्वे की संसत, इस्टो टिंग, नार्वे की राजधानी के बार पोचली गई है, ओसलो है, इसकी राजधानी, वहाँ मासको थी, यहाँ ओसलो है, और उसकी राजधानी मास को नार्वेकर राजदानी ओशलू जी तो नारवे की मुद्रा को क्या कहते हैं यहां करोण इससे पहले स्वेटन में करोना था यहां पर क्रोण आया है जी याद रखिएगा अगलेडन पर बात करते हैं भूटान की भारत का परेकर वीज़ये सो कई बार भूटान की संसत कानाम असे कई बार पूछा गया था स्ञेयरा रूसदानी तो सब को पता होगी थिम्फु, भूटान की राजधानी थिम्फु और भूटान की जो मुद्र आहिन आओ यह कई बार पूछी गई है इसलिए भारत की लिहाजे से से नाम इंट्रेम्स होते हैं उसमें अक्सर पडोसी देशों के नाम पूछे जाते हैं और या तो फिर जिन देशों से हाली में कोई समझगता हुआ हो या कोई युद्धा ब्यास चल रहा हो या वहां के कोई राष्टा धेच भारत की यात्रा पे आए हो या भारत के राष्टा जादे बार तो सोंगडू पूछी गई है संसत, भोटान की संसत को तो सोंगडू कहते हैं, और भोटान की राजधानी थिम्पू सबको पता थी, भोटान की मुद्रा कई बार पूछी गई है, अगले ट्रम पर बात करते हैं, पोलेंड की, पोलेंड वो जर्मनी पत्थर वाल जोसेफ फीटन साहब ने सीमेंट की जब खोज की तो यहीं पोलेंड के पत्थर का नाम ही उसे दिया था पहले तो पोलेंड पोलेंड की संसत को कहते हैं सोजिम याद रखेगा और पोलेंड की राजधानी जो है वारसा वारसा पोलेंड की राजधानी है इसमें अलब हुआ पाकिस्तान पाकिस्तान जी तक का नाम नेशनल एसेंबली है जी बड़ा नाम है नेशनलumbly और पाकिस्तान की जो राजधानी है इसे लोग कई बार गलत कर देते हैं राजधानी इसलामाबाद है लोग इसे लाहोर लगा कि आते हैं ऐसा नहीं है लाहर प्रसिद्ध सहर है पाकिस्तान का पंजाब प्रांते में पढ़ता है और जो पाकिस्तान की मुद्रा है वो रूपिया है पाकिस्तानी रूपिया जी अगले ट्रम पर हम लोग बात करते हैं तो बात आती है नेपाल की भारत का प्रोसीदे से अच् वहां की मुद्रा है नेपाली रुपिया जी अगे टर्म पर बात करते हैं मिस्र की मिस्र की संसत का नाम है पीपुल्स एसेंबली मिस्र की संसत का नाम पीपुल्स एसेंबली जी याद रखेगा मिस्र की राजधानी कई बार पूछी गई है काहिरा है इसकी राजधानी याद तो चीन की संसत का नाम है National People Congress, नाम थोड़ा बड़ा है, National People's Congress, चीन की संसत का नाम है, चीन की राजधानी कई बार पुछी गई है, बीजिंग है, और चीन की मुद्रा भी कई बार पुछी गई है, युवान है, याद रखेगा, राजधानी बीजिंग और मुद्रा युवा जी अगले टर्म पर हम लोग बात करते हैं फ्रांस की फ्रांस की संसत का नाम नेशनल एसंबली है यह सब क्वेस्टन रिपीटेड हुए हैं एक ना एक साल पूछे जरूर गये हैं किसी ना किसी एक्जाम में ज्याद आता हो तो एससिम पूछा गया है उसके बाद रेलवे व कभी पूछा जाता है कभी देश की संसत पूछ ली जाती है कभी देश की मुद्रा पूछ ली जाती है और कई बार तो ऐसा होता है चार देश देते हैं चार मुद्राइं देते हैं मिलान करने को देते हैं कभी होता है कि चार देश देते हैं चार राजधनी देते हैं उन्ह कई बार वीडियो देख लें एक जम कंठस्ट हो जाएगा तो फ्रांस की संसंद को क्या कहते है national assembly और फ्रांस की रासधानी कय बार पूछी कि यह पेरिस है पता होगा आगसी लोग में को पता है फ्रांस की रासधानी फैरिस जैसे ब्रेटन की पाकिस्तान की नाम से जाना जाता है, 1971 में इसका गठन हुआ, जनम हुआ, गठन काई कहते हैं, जनम हुआ, बंगलादेश, इसकी संसत को जातिय संसत कहते हैं, बंगलादेश की संसत को जातिय संसत नाम दिया गया है, और बंगलादेश की राजधानी तो सबको पता होगी, ढ तो बंगला देष की जो मुद्रा ये भी कई बार पूचा गया याद रखियेगा बंगलादेश की मुद्रा टका अगलेटन पर करते हैं आयरलेंड की संसत का नाम डेल आयरन डेल आयरन आयरलेंड की संसत का नाम है आयर वहां भी आया यहां भी आया है आयरन तो आयरलेंड की संसत का नाम डेल आयरन आयरलेंड की राजधानी डबलिंग यह कही बार पूछा गया है याद रखिएगा आयर्लेंड की राजधानी डबलिंग है और याद रखिए अगर लेटर बाद करते हैं मलेसिया की मलेसिया की संसोत को दिवान निगारा कहते हैं दिवान निगारा मलेसिया की संसत का नाम है और मलेशिया की राजधानी क्वालालपूर यह पूछा गया है कई बार जी मलेशिया की राजधानी क्वालालपूर और मलेशिया की जो मुद्रा है रिंग गिट यह भी पूछा गया है याद रखिए अगर क्वेश्चन आपको सही करना है जॉइनिंग लेना है तो आ क्लेसिया कि राजदानीः क्या होगी ए ढम पक्का सही जाएगा घाटता आपका फिर अफगानिसथान भारत की प्रोसी देश आफ करता है आफ गानिस्तान की ही गए कई डाटा मिलता աाटा मिलता, 85 इनिलता master ap अफगानिस्तान की संसत का नाम सोरा और अफगानिस्तान की राजधानी सब को बताओगी काबूल जी काबूल अच्छा सहर है गंदार नरेस यहीं से थे मामा सुकुनी जी अफगानिस्तान अफगानिस्तान की जो मुद्रा है वो अफगानी है देश के नाम पे ही अफगानी फिर अगले तरं पे बात करते हैं स्वेजर लेंड की स्वेजर लेंड गयाँ याद रखिए और स्वेडर लेंड की संसत को कहते हैं फेडरल एसेंबली इससे पहले पाकिस्तान की संसत को हमने देखा था वहां नेशनल एसेंबली सब आया था पाकिस्तान की संसत को नेशनल एसेंबली जबकि हम लोग स्वेजर लैंड की बात करते हैं तो फेडरल एसेंबली स्वेजर लैंड फेडरल एसेंबली पाकिस्तान न नेशनल एसेंबली और यहां ग्रेंड नेशनल एसेंबली तुर्की का नाम जी तुर्की के संसत का नाम ग्रेंड नेशनल एसेंबली अगर ग्रेंड हटा दिया जाये नेशनल एसेंबली आए तो पाकिस्तान की संसत का नाम हो जाता है तो तुर्की संसत का नाम ग्रेंड लीरा जी तुर्की की मुद्रा लीरा जापान की मुद्रा यें तो तुर्की मुद्रा लीरा हो जाएगी याद रखिए अगले टरम पर बात करते हैं तो आस्ट्रेलिया की जी जहां कंगागों को ज्यादा जनम होता है आस्ट्रेलिया जी तो आस्ट्रेलिया की संसत को पारलि कहते हैं और पार्लियमेंट सब देखाऊ रहाएगा कनाड़ा की संसद को भी पार्लियमेंट ही कहते हैं याद रखेगा अगर क्वेस्चन पूछा जाता है तो पार्लियमेंट सब जितने हैं कनाड़ा हुआ अश्ट्रीलिया हुआ ब्रटैन हुआ इनमें से एक एक देगा दे आश्ट्रेलिया की राजधानी के बार पूछा गया है वियनॉयौ है जैसे स्वेटनकी मुद्रा क्रोणा तो आश्ट्रेल्य की मुद्रा सेलिंग अमेरिका की संसत का नाम कांग्रेस है जि इस समय से में राष्ट्रेती को sounds हैं डोनार्ल ट्रंप जी याद रखेगा है तो USA UK संशत को कहते हैं कांग्रेस USA उसकी राजधानी वशिंगटन डी सी जो एक से की राजधानी है जी से की संशच को डालर कहते हैं इसे अमेरिकी डालर का नाम दिया गया है डालर दालर नाम है USA की मुद्रा है फिर डेन्मार्क की बात करते हैं हम लोग तो डेन्मार्क की संसत को कोहते हैं फोल केटिंग यहां डेन्मार्क की संसत का नाम है और डेन्मार्क की जो राजधानी है वो कोपेन ही मुद्रा को कर दाप तो Nava की मुद्रा क्रों है और Denmark की मुद्रा भी क्रों ही है याद रखें पहले बात करते हैं कुनाड़ा की तो कनाड़ा किनाडा की राजधानी उटावा मिलान करने में अकसद देता बैंक में कई बार question file पूछा किया है याद रखें और कनाडा की जो मुद्र भी डालर कनाडा ही डालर याद रखें तो हमें लगता है लेक्ट्चर अच्छा है है अगर आप लोगों को लेक्षर अच्छा लगे तो प्लीज सेयर कर दें जैसा भी हो कमेंड बाक्स में जरूर बताएं और अगर अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज वेल आइकन को जरूर दबाएं ऐसे ही हम तमाम वीडियों आपको बहार सुरूप देते रहेंगे ओके थैंक्यू क्लास